Hello everyone, welcome guys, कैसे आप सब लोग? I hope काफी बढ़िया होंगे। मायसेल्फ murli k bairagi, आज अपन करने वाले हैं क्वेश्चन प्रैक्टिस Organic Chemistry के एक बेहतरीन रिएक्शन के ऊपर। सिर्फ एक ही रिएक्शन के ऊपर प्रैक्टिस करेंगे अपन, और वो टॉपिक अपना है बच्चों, बताओ तुम ही बताओ यार, मैं तो नहीं बताने वाला। कौन सी रिएक्शन है ये वाली बताओ। देखो भाई, अगर तुम नीट की तैयारी कर रहे हो या JEE की तैयारी कर रहे हो तो तुम्हें पता होना चाहिए कि ये कौन सी रिएक्शन का रिएजेंट है, ये किस रिएक्शन के अंदर काम में आता है। शाबाश, फैंटास्टिक है, सुपर्ब। ये आपकी है hydroboration oxidation reaction of organic chemistry of hydrocarbons of alkenes. तो बेसिकली आपको यहाँ पे स्क्रीन पे कुछ क्वेश्चंस आएंगे और आपको हर क्वेश्चन के अंदर ये बताना है कि अगर आप उस कंपाउंड का, उस सबस्ट्रेट का, उस रिएक्टेंट का रिएक्शन करवाते हो Hydroboration Oxidation इस पर्टिकुलर रिएजेंट की प्रेजेंस में, तो बनने वाला आपका मेजर कंपाउंड क्या होगा और वो किस रूल के अकॉर्डिंग बनेगा। ठीक है, तो आपको ये सब ट्राई करना है। फटाफट आप एक एक क्वेश्चन को ट्राई करोगे, आपको मैं एक एक क्वेश्चन करके दिखाता हूँ स्क्रीन के ऊपर, और फिर आपके जो आंसर्स आएंगे उनको अपन जब अपनी लाइव क्लास आएगी उस लाइव क्लास में अपन उनकी प्रैक्टिस करेंगे, आपके क्वेश्चंस के आंसर चेक करेंगे अपन इसी चैनल के ऊपर। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन आइकन को जरूर, नोटिफिकेशन आइकन जो है बेल आइकन उसको जरूर प्रेस करना, ताकि आपको मेरी क्लास के नोटिफिकेशन आते रहे। हमारी डेली क्लास होती है शाम को रोज सवा नौ बजे बच्चों, फिक्स टाइमिंग, डेली 9:15 PM। तो मेक श्योर कि आप इस चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। तो C H two double bond C H two है, इसका आप Hydroboration Oxidation कराओ, आपका आंसर निकालो, फिर अपनी जब लाइव क्लास होगी तो मैं उसका डिस्कशन करूंगा कि आपका आंसर क्या आएगा, किस रूल के अकॉर्डिंग आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं फटाफट। ये आपका सेकंड कंपाउंड है, आपको इसके स्ट्रक्चर बनाकर दिखा देता हूं मैं। अगर आपको ये बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर समझ में नहीं आ रहा तो ये सी एच थ्री है, उसके बाद में यहाँ पे एक रिंग है भाई आपके पास, और इस रिंग के ऊपर आपका यहाँ पे एक डबल बॉन्ड आ रहा है और यहाँ पे एक हाइड्रोजन आ रहा है। अगर आप इसका करवाते हो Hydroboration Oxidation B H three T H F के साथ, तो क्या बनने वाला आंसर, कैसे बनने वाला है, कौन सा रूल फॉलो होगा, सब कुछ सोच लो, जैसे ही लाइव क्लास होगी डिस्कस करेंगे अपन। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। तो हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसमें यहाँ पे इस बार सी एच थ्री है और नीचे भी सी एच थ्री है, और फिर आपको करवाना है और देखना आंसर क्या आएगा। और इस बार हमारे पास में ये यहाँ पे थोड़ा करेक्शन है, ये एच टू ओ टू है बच्चों, है ना, H two O two O H minus है। इससे पहले वाले में भी देखो एक बार क्या है, एच टू ओ टू है या एच टू है, हाँ वो एच टू ओ टू है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे भी आपको ये एच टू ओ टू होगा, एच टू ओ टू है। सिंपली एच टू की प्रेजेंस में भी रिएक्शन होती है, बट सिर्फ एच टू लिखा होता है, उसमें ओ एच माइनस नहीं होता है, तो ये H two O two, so it's a misprint.
नेक्स्ट अगर बात करें अपन यहाँ पे, तो इस बार हमारे पास ये ट्रिपल बॉन्ड वाला एल्काइन है और इस एल्काइन के ऊपर आपको रिएक्शन करवानी है B S three T H F H two O two with O H minus, और यहाँ पे आपको बताना है कि आपका मेजर कंपाउंड क्या, मेजर कंपाउंड क्या बनेगा। हमने अभी तक तो क्लास में जो पढ़ा है वो एल्किन्स का पढ़ा है, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड का पढ़ा है, ये कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए थोड़ा खास रहेगा, आपको फटाफट सोचना है, अपना आंसर बनाना है और क्रॉस चेक करेंगे अपन लाइव क्लास का। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। शाबाश। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, इसमें डबल बॉन्ड आपका यहाँ पे पड़ा हुआ है और इस डबल बॉन्ड के ऊपर आप B S three T H F करवा रहे हो, तो वहां पे आपको करवाना है, रिएक्शन करवानी है, मेजर कंपाउंड बनाना है। सिंपल क्वेश्चन है, स्ट्रक्चर चेंज हो रहे हैं, कंसेप्ट वही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगर आप इस नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं तो यहाँ पे ये है आपका सी एच टू, कुछ भी नहीं लिखा मतलब कार्बन और दो वैलेंसी बाकी थी तो अपन ने दो लगा दी। अब आप यहाँ पे मुझे बताओ कि कौन सा रूल फॉलो होगा। थोड़ी सी स्पीड में स्लो कर लेता हूँ ताकि आप मेरे साथ साथ बना लो, आपको वीडियो पॉज ना करना पड़े। तो आप फटाफट ट्राई कर लो। B H three T H F H two two H minus के केस में आंसर क्या आने वाला है जनाब, फटाफट सोच लीजिए इसका आंसर। आपको ये बताना है मेजर कंपाउंड, मेजर प्रोडक्ट 90% या उसके ऊपर बनने वाला कौन सा प्रोडक्ट होगा इस रिएक्शन के अंदर। आप वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं, आप ट्राई भी कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आप रिकॉर्डेड सेशन देख रहे हो तो आप इसको टू एक्स की स्पीड में बढ़ा के सारे क्वेश्चंस भी देख सकते हो। Completely it's up to you. Next आगे बढ़ते हैं यहाँ पे, तो इसमें आप देखोगे यहाँ पे इस बार कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड ये वाला है, तो यहाँ पे आपको इसके ऊपर रिएक्शन करवानी है Hydroboration Oxidation. यहाँ पे आपको कुछ नहीं लिखा मतलब कार्बन है और कार्बन की वैलेंसी दो बाकी है तो सी एच टू हो गया ये वाला, और ये आपका सी एच थ्री हो गया। चलिए भाई फटाफट मेजर निकालिए, फटाफट मेजर, तो आप फटाफट यहाँ पे मेजर निकालिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन में यहाँ पे हमारे पास एक एल्कीन है और उसमें इधर इस वाले कार्बन पे, इस वाले कार्बन पे दो सी एच थ्री है, इस वाले कार्बन पे एक सी एच थ्री है और यहाँ पे अपना एक हाइड्रोजन लगा है। देखते हैं आप क्या इसके अंदर चमत्कार करते हैं कि हमारा जो आंसर है वो सही आ जाए। कर लोगे, सिंपल है ना, हो जाएगा आराम से। चलो शुरू करो तो फटाक से। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, ये बेसिकली आपका आ गया एल्काइन। हमने सिर्फ एल्कीन्स का पढ़ा है, एल्काइंस का नहीं पढ़ा है। तो आप एल्काइंस में कैसे करते हैं ये मुझे आपसे देखना है, ताकि आप लोग मेरे बिना बताए भी कर पा रहे हैं नहीं कर पा रहे वो एक बार क्रॉस चेक हो जाए। तो ये आपका क्वेश्चन है, उस पर आपको करवाना नॉर्मली एचबीओ करवाना है। एचबीओ का एडवांस वर्जन भी नहीं है, सिंपल एचबीओ बच्चों, तो सिंपल एचबीओ आप करवाओगे। आगे बढ़ते हैं जनाब।
ये भी एल्काइन है, इस बार यहाँ पे प्रोपाइन दे दिया साफ साफ, प्रोप वन आइन हो गया, तो ये आईपीएससी के हिसाब से आप नंबर लगाओगे तो प्रोप वन आइन हो गया, और उसमें one two three B S T F H two two H minus करना है, मेजर कंपाउंड बनाना हर बार की तरह, जैसा आपने अभी बनाया था वैसे आप यहाँ पे मेजर बनाने वाले हो। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, हम सिर्फ एक छोटे से वीडियो में एक ही रिएक्शन में प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो इससे ज्यादा प्रैक्टिस एलिमेंट्री स्टेज पे कहीं और मुश्किल हो पाएगी, इतना डिटेल में आप प्रैक्टिस नहीं कर पाएंगे। क्वेश्चन नंबर बारह के बारे में बात करते हैं, तो क्वेश्चन नंबर बारह में आप देखोगे तो यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड आ गया इस बार, और ट्रिपल बॉन्ड आ गया तो ये आपका सी एच है, सब कुछ आइटम दिखा रखे हैं, मुझे कुछ एक्स्ट्रा करने की जरूरत नहीं है, आपको यहाँ पे मेजर बनाना है। काफी सिंपल क्वेश्चन, आराम से कर सकते हैं। एल्काइन बेस्ड है, थोड़ा सा आपको इसमें दिमाग लगाना पड़ेगा, हमने एल्किन का पढ़ा है, ये आपका एल्काइन है। और ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन जहां पे अपन डिस्कस करने वाले इस क्वेश्चन में, दैट इज आल्सो एल्काइन। क्या आप करते हैं, कैसे करते हैं, आप इसका मेजर कैसे निकालते हैं, यही तो जांच का विषय है, यही तो देखा जाएगा आपका कि आप लोग कैसे करते हैं। Alright guys, that's it for today. I hope कि आपने काफी बढ़िया तरीके से इन क्वेश्चंस को किया होगा, प्रॉपर प्रैक्टिस की होगी, प्रॉपर नोट्स आपने बनाए होंगे और प्रॉपर एक अलग से बुक आपने मेंटेन करी होगी, नोटबुक मेंटेन करी होगी जहां पे आप प्रैक्टिस मेरे साथ करोगे। ऐसे ही मैं आने वाले एक सेशंस में एक एक रिएक्शन के ऊपर डिटेल वीडियो लेकर आऊंगा, डिटेल क्वेश्चन प्रैक्टिस लेकर आऊंगा। और क्वेश्चन अभी खत्म नहीं होगी, स्टार्ट हुआ, ये सारे एलिमेंट्री क्वेश्चन है। अभी तो देखो पूरे साल अपन कैसे कैसे और क्वेश्चंस का लेवल बढ़ाने वाले हैं। तो अगर आप नए हैं तो मेक श्योर कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और ये आपको चैनल का नाम मिल जाएगा यहाँ पे, जहां से आप क्लासेस ऑलरेडी देख रहे हैं, या किसी अदर प्लेटफॉर्म पे अगर आप देख रहे हैं तो हमारी जो डेली क्लासेस का लिंक है वो बेसिकली टेलीग्राम चैनल murli k bairagi पे आते हैं, तो वहां जाके आप चैनल को ज्वाइन करें, वहां पे आपको डेली क्लासेस के लिंक मिल जाएंगे, क्लास नोट्स पीडीएफ वगैरह आपको मिलते हैं, वहां पे रहेंगे। और आप इंस्टाग्राम पर अगर है तो वहां पे लेट्स लर्न ऑर्गेनिक है, उस पेज को फॉलो करें, वहां पे आपको अपडेट मिलती रहेगी बच्चों। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर। Till then bye bye, take care guys.